है फ्रेंस कुमूत की रसोई में आपका स्वाला थे देखिए कितनी अच्छी और टेस्टी आइस्क्रीम बन के तयार हो गई है आगया नमू में पानी बहुत ही अच्छी बनी है एक बार अगर आप इसको खाएंगी तो फिर आपका बार बार खाने के लिए मन लचाएगा इस इसको बनाने के लिए आएँ देखते हैं ये कैसे बना हुआ है इसको आप इस्टोर करके भी रख सकती है इसके लिए 1 किलो आम लीजे जो पका हुआ हो बहुत जादे गला ना हो थोड़ा सा कड़ा ही होना चाहिए और इसके पीछे का हिस्टा काट दीजे काटने के बाद की सहायता से इसको धीरे-धीरे करके बीज निकाल दीजे बीज निकाल देगे तो यह आम एक खोल के रूप में तयार हो जाएगा देखिए इस तरह से यह खोली बन गया हुआ है और इसी दि's aqui करेंगे इसी तरह से शारे आम काट लीजे और काट करके सारे बीज इसके निकाल दीजे, बीज अलग कर दीजे, और पल्प अलग कर दीजे, और ये खोली तयार हो चुका है, किसी भी निकीला चाकू लीजे, और उसीक सहायता से बीज के पास से इसको अंदर करेंगी, तो ये बीज आपका अपने आप ही बाहर आ जाएगा, बहुत हलका सा मेहनत करना है, बीज आपका ये, देखिए किस तरह से बाहर आता है, चाकू की नोग के सहायता से इसको इस तरह से निकाल लीजे, दोनों तरीके से आप इस बीज को निकाल सकती है, दोनों तरीके सरर है, अब बीज निकल लीजे चुका है, अब पल्प अलग कर लीजे, और खोल अलग कर लिजे, किसी चाकू या चम्मच के सहायता से सारे पल धीने धीने निकाल करके अलग कर लिजे, अब एक mixizar लिजे उसमें इसको transfer करिए, mixizar में डालने के बाद इसमें एक कटोरी चीनी डालिए, आप अपने स्वात के अनुसार ज्यादा या कम चीनी कर सकती है और एक कटोरी पीछ लीजिए, देखिए कितना इस मूद ये पेस्ट बन के तयार हो चुका है, एक कढ़ाई चढ़ाई चढ़ाईए और उसमें डाल करके इसको 10 मिनट के लिए अच्छी तरह से पका लीजिए, जब ये 10 मिनट बात पक जाएगा तो देखिए इस कंचेस्टी में ये आ सारे आम के खोल को रख लीजिए और इसमें नीचे थोड़ा सा रुगापजा डाली है, सारे खोल में देखिए थोड़ा थोड़ा रुगापजा डाल देंगी, इससे बहुत ही कलर अच्छा और टेस्ट भी बहुत ही अच्छा आएगा, और सारे पल्प इसमें भर उसको भी इसमें डाल दीजिए और एक चमबच की सहायता से इसको चला दीजिए, चलाने से ही होगा किसमें डिजाइन बन जाएगा, बहुत अच्छा कलर इसका आजाएगा, देखिए ये, छे-साथ घंटे के लिए इसको फ्रीज में स्टोर कर दीजिए, फ्रीज में स्ट अगर पसंदाइए तो लाइक और स्टोर करें समयावारा किस्टोर कर दीजिए और चलाने से बड़ा कर दीजिए और विएटो अब जैटोर करेंगे, अगर पसंदाए तो लाइक और स्टोर कर देखिए.